आज हम पढ़ेंगे कविता आंधी से टकराए हम का अगला भाग। आइए पढ़ना शुरू करें। मंजिल पर ही रुकना है, नहीं कभी भी झुकना है, सबको गले लगाना है, तब त्योहार मनाना है। कवि यहाँ क्या कह रहे हैं कि सबको एक साथ मिलजुल कर त्योहार मनाना है, खुशियाँ मनानी है, जाति धर्म का कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए। मंजिल पर ही रुकना है, हमें तब तक मेहनत करते रहना है जब तक हमें मंजिल न मिले, तब तक आगे बढ़ते रहना है जब तक हमें मंजिल नहीं मिले, कहीं भी नहीं झुकना है। और क्या है, हमें किसी के आगे झुकना नहीं है। इसका ये मतलब नहीं है कि आप किसी के सामने मतलब अपने माता पिता की बात को न माने, उनके सामने न झुके। नहीं, यह यहाँ पे कवि यह कहना चाहते हैं कि हमें बुराई के आगे नहीं झुकना है, हमें बुराई से हार नहीं माननी है, सबको गले लगाना है। हमें ऊंच नीच जात पात के भेदभाव को छोड़कर सभी को गले लगाकर उनके साथ प्रेम व्यवहार करना है, तब त्योहार मनाना है और तब हमें खुशी खुशी सारे त्योहारों को मनाना है। आइए आगे देखें। दुख को खूब चिढ़ाएं हम, है ना, घर घर सुख पहुंचाएं हम, महके और फले फूले, झूले मस्ती के झूले। क्या कह रहे हैं कवि कि हमें मस्ती के झूले झूलना है। कैसे कहना है कवि का कि दुख को खूब चिढ़ाएं हम। दुख को चिढ़ाना का मतलब है कि हमें हमेशा खुश रहना है, हमें दुख को चिढ़ाना मतलब खुश रहना है, हम हमेशा खुश रहें। घर घर सुख पहुंचाएं हम और हम दूसरों के घर में खुशियां और सुख पहुंचाएं, किसी को कभी कष्ट न दें, किसी को कभी भला बुरा न कहें। अगर किसी के घर में किसी चीज़ की कमी है, अगर उनके यहाँ खाने पहनने की कुछ चीज़ की भी कमी है, अगर हमसे जितना हो सके हम उनकी मदद करें, घर घर में खुशियाँ बांटें। महके और फले फूले। महके मतलब अपना सुगंध, अपना जो अच्छा आचरण है, अपना अच्छा व्यवहार है, इस ये अपनी अच्छी आदतें हम सबको बताएं, अब सबको अच्छी आदतें सिखाएं। हमारा जो व्यवहार है, हमारी आदतें हैं, उनका सब जगह नाम हो। जैसे फूल अपना सुगंध बिखेरती है, वैसे हमारे अच्छे कर्म, जो हमारे अच्छे कर्म हैं, वे सब जगह उनका नाम हो, सब लोग हमारे बारे में अच्छी अच्छी बातें करें, क्योंकि हमें हमारे कर्म अच्छे होने चाहिए। तो कवि का कहना है कि हम फूलों के जैसे महके, अर्थात हमारे कर्म ऐसे हों कि सबके जुबान पर हमारी नाम हो।
और फले फूले फले फूले का मतलब खुशी खुशी रहना, आगे बढ़ना, ठीक है। झूले मस्ती के झूले, और हमें कैसे झूले झूलना है? खुशी खुशी मस्ती के झूले झूलना है। आगे देखते हैं, भारत की संतान है, गजब हमारी शान है, आओ कदम मिलाएँ हम, आंधी से टकराएँ हम। क्या कहते हैं? हम किसकी संतान हैं? भारत की संतान है हम, भारत माता की संतान है। तो आपके मन में ये आता होगा, हम तो अपने माता पिता की संतान है, लेकिन हाँ, माता पिता की संतान तो है, लेकिन यह भारत हमारा देश है, यह देश हमारा घर है, भारत माता हमारी जननी है, तो इस प्रकार हम भारत की संतान हैं, हम उनकी औलाद हैं, हम उनके बच्चे हैं। गजब हमारी शान है, हमारी शान बहुत ऊंची है, क्योंकि हमारे भारतीयों ने ऐसे कर्म किए हैं। आओ कदम मिलाएं हम, आंधी से टकराएं हम। हम एक दूसरे के साथ कदम मिलाकर चलें और इससे हम बड़े से बड़े आंधी, बड़े से बड़ी मुसीबतों का सामना कर सकते हैं। इस पाठ के कवि हैं नारायण लाल परमार। उम्मीद है यह पाठ आप अच्छे से समझ गए होंगे।